Hello students, welcome back. Today we will do the exercise 3B, question number 6 to 9. तो सब इस एक्सरसाइज में हमने पिछले वीडियो में क्या करा था? Sum number one to five करे थे, जिसमें हमने divisibility रूल करे थे divisibility of two three four six तक करे थे, ठीक है? अब और अपनी इस वीडियो में अब हम करेंगे सम नंबर सिक्स जिसमें हम divisibility ऑफ़ एट करेंगे। तो which of these numbers are divisible by eight तो आपको बताना है कि इसमें जो नंबर्स दिए गए हैं, उनमें से कौन कौन से नंबर जो है एट से डिविजिबल हो जाते हैं। तो इसमें हम देखते हैं, सबसे पहला नंबर हमारा है four hundred sixty four four thousand one hundred seventy six. तो इसका divisibility रूल क्या है? बेटा इसका divisibility रूल है कि हमने क्या करना है, इसके पीछे के थ्री डिजिट देखने हैं। अगर वो एट से डिविजिबल है तो कोई भी नंबर चाहे वो कितना भी बड़ा क्यों ना हो, वो एट से डिविजिबल हो जाएगा। तो ठीक है, फ़र्स्ट नंबर हमारा है ही थ्री डिजिट का, तो हमें इसे डिवाइड करके देखना पड़ेगा, ठीक है। तो हम आप रफ वर्क में डिवाइड कर सकते हो, तो ये डिवाइड हो जाएगा। एट फाइव ज़ा फोर्टी और सिक्स बचेंगे सिक्सटी फोर, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, ठीक है। तो हम इसको टिक कर लेंगे। नेक्स्ट नंबर है four thousand one hundred seventy six, तो पीछे के थ्री डिजिट लेंगे वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स, तो ये क्या है, ये डिविजिबल देखो हो जाते हैं, ये भी हो जाएँगे, तो हम क्योंकि एट टू ज़ा सिक्सटीन, वन बचेगा, सिक्स ऊपर से उतारेंगे तो एट टू ज़ा सिक्सटीन। तो नेक्स्ट है सेवन थाउजेंड फिफ्टी टू, तो पीछे के थ्री डिजिट देखेंगे तो उसमें आता है ज़ीरो फिफ्टी टू, तो फिफ्टी टू एट के टेबल में नहीं आता, तो ये डिविजिबल नहीं होगा, तो इसमें क्रॉस लगा देंगे। नेक्स्ट नंबर है eighty seven thousand five hundred forty four, तो पीछे के थ्री डिजिट देखिए फाइव हंड्रेड फोर्टी फोर, तो ये क्या है, ये एट से डिविजिबल हो जाते हैं, तो हम इसमें भी टिक लगाएँगे। नेक्स्ट नंबर है sixty one sixty one lakh seven thousand two hundred fifty eight, तो पीछे के थ्री डिजिट देखिए टू हंड्रेड फिफ्टी एट, तो ये एट से डिविजिबल नहीं होते। बेटा आप रफ वर्क में एक बार डिवाइड करके भी देख सकते हो, ठीक है। तो इसमें हम क्रॉस लगा देंगे। नेक्स्ट है eighty thousand seven hundred twelve, तो इसमें क्या आएगा, इसमें भी सेवन हंड्रेड ट्वेल्व, पीछे के थ्री डिजिट देखेंगे वो क्या है, वो एट से डिवाइड नहीं होते हैं, तो इसमें भी हम क्या करेंगे, क्रॉस लगा देंगे। तो हमारा आंसर क्या आएगा, four hundred sixty four, four thousand one hundred seventy six, eighty seven thousand five hundred forty four and ninety thousand three hundred ninety two are divisible by eight.
तो next question question number seven which of these numbers are divisible by nine तो इसमें हमें नाइन की डिविजिबिलिटी देखनी है। तो नाइन की डिविजिबिलिटी क्या है? जैसे हमने थ्री की डिविजिबिलिटी क्या करा था? डिजिट को प्लस करा था तो ये भी सेम ही आएगा। इसमें हम सभी इसके डिजिट को, कोई भी नंबर जो हमें दिया गया है, उसके सभी नंबर डिजिट को प्लस करेंगे और देखेंगे कि वो नाइन से डिविजिबल है कि नहीं, ठीक है? तो फ़र्स्ट नंबर है सिक्स हंड्रेड थर्टी नाइन तो इसको प्लस करेंगे सिक्स प्लस थ्री नाइन और नाइन कितना आ गया? एटीन तो एटीन नाइन से डिविजिबल है तो ये टिक लग जाएगा। नेक्स्ट है एट थाउज़ेंड थर्टी सिक्स तो eight plus zero plus three plus six कितना बन गया? सेवनटीन। सेवनटीन नाइन से डिविजिबल नहीं है तो यहाँ क्रॉस आ जाएगा। नेक्स्ट नंबर को प्लस करेंगे, five plus zero plus one plus seven plus six तो कितना आ गया? नाइनटीन। नाइनटीन भी क्या है? नाइन से डिविजिबल नहीं है। तो नेक्स्ट आएगा two plus nine eleven eleven और three fourteen fourteen plus zero fourteen plus four eighteen तो एटीन नाइन से डिविजिबल है तो यहाँ टिक लगाएँगे। नेक्स्ट थ्री और एट इलेवन इलेवन और फोर फिफ्टीन फिफ्टीन और five twenty plus seven twenty seven तो ट्वेंटी सेवन नाइन से डिविजिबल है तो ये नंबर भी डिविजिबल हो जाएगा तो यहाँ टिक लगाएँगे। तो हमारे नंबर कौन कौन से आ गए? Six hundred thirty nine twenty nine thousand three hundred four and thirty eight thousand four hundred fifty seven are divisible by nine. Okay. Next question is question number eight. Which of these numbers are divisible by ten? तब हमें ये बताना है कि ये नंबर टेन से डिविजिबल है कि नहीं। तो टेन की डिविजिबिलिटी क्या है? टेन की डिविजिबिलिटी है कि हमें जो भी नंबर दिया गया है उसके लास्ट का जो डिजिट है वो ज़ीरो होना चाहिए, ठीक है, तभी ये टेन से डिविजिबल होगा। तो फर्स्ट नंबर है सिक्स हंड्रेड सेवेंटी, तो लास्ट डिजिट क्या है? ज़ीरो, तो ये डिविजिबल हो जाएगा, तो टिक लगा देंगे। नेक्स्ट है eight thousand three hundred ninety five, तो इसमें लास्ट डिजिट क्या है? फाइव, तो फाइव टेन से डिविजिबल नहीं होगा तो क्रॉस लगेगा। नेक्स्ट नंबर है एट थाउजेंड सिक्स, तो इसमें भी लास्ट डिजिट सिक्स है, हमारा क्या आना चाहिए? ज़ीरो आना चाहिए, तो ज़ीरो नहीं है तो इसमें भी क्रॉस लग जाएगा, ये डिविजिबल नहीं होगा। नेक्स्ट है नाइन्टी थाउजेंड ट्वेंटी, तो इसमें लास्ट डिजिट ज़ीरो है तो ये डिविजिबल हो जाएगा, टिक लगा देंगे। नेक्स्ट है fifty seven thousand three hundred ninety, last digit is zero, so it is divisible by ten, तो इसमें क्या करेंगे? टिक लगाएंगे। नेक्स्ट नंबर है eighty lakhs three hundred sorry eight lakhs three hundred five, तो लास्ट डिजिट क्या है? फाइव, तो फाइव वाला भी डिविजिबल नहीं होता, तो यहाँ क्या करेंगे? क्रॉस लगा देंगे। तो हमारा आंसर क्या आएगा? Six thousand six hundred seventy, ninety thousand twenty, fifty seven thousand three hundred ninety are divisible by ten. ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number nine, Which of these numbers are divisible by 11? तो अब आपको 11 की डिविजिबिलिटी बतानी है। स्टूडेंट्स, ये सम आपको बहुत ध्यान से देखना है। ये जो क्वेश्चन है इसमें थोड़ा सा डिफिकल्ट है। इसमें क्या है, इसमें आपको जो भी डिजिट दिए गए हैं, नंबर्स दिए गए हैं, उनके जो डिजिट हैं उसका इवन और ऑड देखना है, प्लेस जो है, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे, इवन और ऑड प्लेस पे जो नंबर है उनको प्लस करना है और फिर उसको आपस में माइनस करना है। अगर माइनस करने पर आपका आंसर 11 से डिविजिबल हो जाता है या फिर ज़ीरो आता है तो वो नंबर 11 से डिविजिबल होगा। ओके, तो फर्स्ट नंबर है 418। तो इसका हम करेंगे क्या है, और नंबर क्या है, 4 और 8, 4 और 8 प्लस कितने हो गए, 12, 12 माइनस 1 11, तो 11 11 से डिविजिबल है तो यहाँ टिक लगा देंगे। नेक्स्ट है देखिए 7 प्लस 0 7 आ गया, 9 प्लस 9 18, तो 18 में से 7 माइनस करेंगे 11, तो 11 भी 11 से डिवाइड हो जाता है तो टिक लगेगा। नेक्स्ट नंबर है तो ऑड प्लेस पे क्या है, 5 और 2, 5 और 2 7 और इवन पे क्या है 3, ठीक है, 7 माइनस 3 4, तो 4 क्या है 11 से डिविजिबल नहीं है तो यहाँ क्या लगेगा, क्रॉस। नेक्स्ट नंबर पर भी जब इवन और ऑड का करेंगे देखिए तो इवन नंबर क्या है, 1 प्लस 7 8, 8 प्लस 3 11, ठीक है, और जो इवन नंबर है वो है 7 और प्लस 4 11, तो 11 माइनस 11 इक्वल टू 0, तो 0 आ गया, इसमें भी क्या आएगा, टिक लगेगा। तो आपको याद रखना है कि या तो वो 11 से डिविजिबल हो जो भी इनका डिफरेंस आता है, ठीक है, इवन और ऑड जो नंबर्स हैं आपके उनको प्लस कर, उनको आपस में पहले प्लस करेंगे, ठीक है, उसके बाद जब माइनस करेंगे तो उसके बाद आपका आंसर 0 आना चाहिए या फिर 11 से डिवाइड होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट नंबर क्या है, नेक्स्ट नंबर का भी देखिए इवन और ऑड को प्लस करने पर क्या आ रहा है, 12 और 4, 12 माइनस 4 इक्वल टू 8, तो 8 भी नहीं डिविजिबल तो यहाँ क्या लग जाएगा, क्रॉस। नेक्स्ट नंबर है 1 करोड़ 1, तो इसको भी जब हम इवन और ऑड प्लेस वाले डिजिट को प्लस करेंगे आपस में तो हमारा 1 मार्क्स आएगा। तो 1 में 1 माइनस 1 इक्वल टू 0, तो इस ये भी क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या आएगा, 418, 7909, 17,743 and 1 crore 1 are divisible by 3, ठीक है। Okay students, is that clear? तो इसके साथ ही हमारी एक्सरसाइज 3 भी कंप्लीट होती है। Thank you.